Hello guys, welcome to our channel, welcome in SearchMe all in one dunia। आपका आप ही के चैनल में स्वागत है। जी तो एक रिक्रूटमेंट इशू की गई है हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से, Haryana irrigation and water resources department में, हरियाणा सिंचाई एवं जल संसाधन विभाग में वैकेंसी निकली है, रिक्रूटमेंट अनाउंस की गई है फॉर द सिविल इंजीनियरिंग और अन्य कुछ पदों के लिए। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें 120 है। आवेदन स्टार्ट है एक दिसंबर से, लास्ट जो डेट है वो 21 दिसंबर है। जी तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत और आपको बताते हैं आज के टॉपिक के बारे में वीडियो के से रिलेटेड। और चलिए तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं या इस तरह की रेगुलर अपडेट चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्लस अगर आप भी चाहते हो किसी एक स्पेसिफाइड टॉपिक पे वीडियो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। जी हाँ, हरियाणा हरियाणा सरकार के सिंचाई और जल संसाधन विभाग में सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और अन्य इंजीनियरिंग पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी है। आप इनकी official website H P S C dot G O V dot in पर जाके चेकआउट और अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी की बात करें तो इसमें असिस्टेंट सिविल के लिए 104, मैकेनिकल के लिए 9 और इलेक्ट्रिकल के लिए 7 है। जी और इसमें बात करें कि फीस की जनरल के लिए 1000 है, रिजर्व कैटेगरी और वुमेन के लिए 250 है, दिव्यांग के लिए कोई भी फीस नहीं है। एजुकेशन की बात करें तो बैचलर डिग्री होना चाहिए किसी भी रेलिवेंट ट्रेड से। एज की बात करें तो 18 से 42 साल के पर्सन अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अदर कैटेगरी को according to government rule relaxation है। अप्लाई कैसे करना है ये आप नोटिफिकेशन में देख के अप्लाई कर सकते हैं। जी तो ये नोटिफिकेशन है, आप ये देख सकते हो। लास्ट इक्कीस बारह है और यहाँ पे जो कैटेगरी वाइज पोस्ट को डिवाइड किया गया है वो आप देख सकते हो। उसके बाद नीचे आप आओगे तो यहाँ पे थिंग्स बताई गई हैं कहाँ पर जाके अप्लाई करना है, क्या है, तो ये सब यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है, आप चेकआउट कर सकते हो। डेट का नोटिफिकेशन पूरा मेंशन है, how to apply, last date क्या है और contact number, official mail ID वगैरह दी गई है। उसके बाद कैटेगरी वाइज डिटेल दी गई है। जी तो ये देख सकते हो। एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, किसके बेस पर रहेगा, फिर सर्विस रूल क्या है, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है और एज लिमिट क्या है, तो इन चीज़ों के बारे में बताया गया है, ये आप देख सकते हो। उसके बाद रिजर्वेशन या जनरल कंडीशन क्या क्या है। जी तो इसके साथ साथ तो यहाँ पे एप्लीकेशन का क्या प्रोसीजर है, क्या क्या रिक्रूटमेंट है, रिक्वायरमेंट है अकॉर्डिंग टू पोस्ट वाइज, तो ये आप चेकआउट कर सकते हो। नोटिफिकेशन, एप्लीकेशन और वेबसाइट तीनों का लिंक आपको वीडियो के एंड में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। जी तो यहाँ पे ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आपको मिलेगा ये असिस्टेंट इंजीनियरिंग का। इस पर आप क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आप आगे पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। जो जो रिक्वायरमेंट है उसके बेस पर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर्ड कर लिया तो लॉगिन करके जो पेंडिंग प्रोसेस है वो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। जी, तो ये आप देख सकते हैं किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो वो पोस्ट सिलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी, और ये है official website of Haryana public sector service commission की। जी, तो आज के लिए इतना ही था। होप सो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर कुछ पॉइंट मिस हुआ तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching.